हेलो दोस्तों, आप सबका इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। जय हिंद। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूं मेंस अ डे में एक आईआर से ओरिएंटेड क्वेश्चन। अब आईआर से जो ओरिएंटेड क्वेश्चन रहेगा आपके सामने है, आपके स्क्रीन पर। बात यहाँ पे हो रही है, चलो हमने रशिया यूक्रेन की तो बहुत बातें कर ली है, तो एक आज इस क्रैश कोर्स में जो हमारा क्वेश्चन रहेगा वो इंडिया के नेबरहुड से पर्टिनेंट होगा। तो यहाँ पे बात करेंगे नेपाल के बारे, है ना। Economic adversity for Nepal has created the space for course correction in its relationship with India. इसको एलैबोरेट करना है हमने 200 शब्दों में। तो दोस्तों यहां पे यानी कि अगर इसको हम समझें तो जो आर्थिक कठिनाइयां हैं नेपाल के लिए, देखिए पहली बात तो आर्थिक कठिनाइयां इंडिया के नेबरहुड की हम बात करें, Pakistan, Sri Lanka, grave economic crisis, Nepal, Myanmar. तो अब अगेन you know हम अक्सर कहते हैं कि अगर हमने, अगर इंडिया ने इकोनॉमिकली ग्रो करना है तो, लेकिन अगर इंडिया के जो पड़ोसी देश हैं, जो पड़ोसी मुल्क हैं, अगर वो इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं दिखाएंगे तो इंडिया अकेला अगर इकोनॉमिक ग्रोथ भी दिखाता है तो साउथ एशियन रीजन के लिए अच्छा नहीं है। साउथ एशियन रीजन में देखिए एनर्जी डेफिसिट भी है, एम्प्लॉयमेंट डेफिसिट भी है, हंगर डेफिसिट भी है, गरीबों की कमी नहीं है साउथ एशियन रीजन में। तो अब हमने अपलिफ्ट करना है साउथ एशियन रीजन को, इकोनॉमिकली बहुत ज़्यादा इंटीग्रेट भी करना है और साथ में हमने ये भी इंश्योर करना है कि जो इकोनॉमीज हैं साउथ एशिया में वो भी अपलिफ्ट हो, इकोनॉमिक ग्रोथ देखने को मिले। अब नेपाल की इतनी बुरी हालत नहीं है जितनी बुरी हालत श्रीलंका की है। अब रीसेंट टाइम्स की अगर हम बात करें, देखिए दोस्तों बहुत सारे जो अगर हम अपने पड़ोसी देशों की बात करें उनको इस बात की समझ आ चुकी है। I am sure Pakistan को इस बात की अभी समझ नहीं आई है। एज फार एज जो उन्होंने पीछे कुछ ज़्यादा ही याराना अपना चाइना के साथ बढ़ाया था, ये मैं बार बार बात करता रहता हूँ एडिटोरियल्स में भी, जब कोई ऐसा टॉपिक आता है तो मैं आपको ये बताता रहता हूँ कि चाइना के साथ जो दोस्ती है ना, इन सभी देशों को बहुत महंगी पड़ रही है। आपको वो टाइम याद होगा दो साल पहले जब इंडिया और चाइना के बीच में स्टैंड ऑफ हुआ था, है ना, एलएसी पे। तो कुछ ही दिनों की बात है जब गलवान घाटी इंसिडेंट होता है, उसी उसके कुछ ही दिन के आसपास की बात है जब उस वक्त जो नेपाल के प्रधानमंत्री के पी ओली थे, तो उन्होंने नए नक्शे निकाले थे नेपाल के, जहाँ पे लिम्पियाधुरा है ना, लिम्पियाधुरा टेरिटरी की बात करें जो कि उत्तराखंड के पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में है, है ना, काला पानी की बात करें, उसको अपने मैप में शो करा था। अब रीसेंट टाइम्स में काफ़ी नोकझोंक देखने को मिली है इंडिया नेपाल की भी। देखिए नेपाल गरीब देश है, 2015 में आपको याद होगा बहुत भयंकर भूचाल आया था, अर्थक्वेक आया था नेपाल में। और फिर आपको ये भी याद होगा 2015 की ही बात है, 2015 में 6 महीने लॉन्ग एक ब्लॉकेड रहा था नेपाल के बॉर्डर पे। तो देखिए अब रीसेंट टाइम्स की अगर हम बात करें तो बहुत सारे इकोनॉमिक चैलेंजेस से नेपाल को गुजरना पड़ रहा है। अभी नेपाल में जो नए प्राइम मिनिस्टर आए हैं शेर बहादुर देउबा, वो थोड़ा इंडिया के टुवर्ड ज़्यादा टिल्ट कर रहे हैं। इनफैक्ट जब दो साल पहले केपी ओली जी ने ऐसी स्टेटमेंट इशू करी थी, जब नक्शे निकाले थे जहाँ पे काला पानी, लिम्पियाधुरा नेपाल की टेरिटरी का पार्ट बताया था, तो उस वक्त जो हमारे आर्मी चीफ थे जनरल नरवणे जी, उन्होंने ये कहा था कि नेपाल ऐसा जो कर रहा है, इस तरह की जो बातें कर रहा है, लगता है किसी और बड़े देश की शह पे कर रहा है। डेफिनेटली वो बड़ा देश कौन होगा, चाइना होगा।
तो आइए इस आंसर में समझते हैं कि हमने इसको पहले इंट्रोड्यूस कहाँ पे करना है। तो चलो हमने थोड़ी स्टोरी सुन ली, थोड़ा सा ना हमने एक जेनरिक बात यहाँ पे सुन ली। तो देखिए अब रीसेंट टाइम नेपाल में बहुत समस्याएं आ रही हैं, आर्थिक कठिनाइयाँ आ रही हैं, ठीक है। तो अगर हम बात करें लिक्विडिटी क्रंच की, देखिए वैसे भी कोई बहुत अमीर देश नहीं है नेपाल, टूरिज्म के ऊपर डिपेंडेंट है, है ना। और टूरिज्म जैसे कि आप जानते हैं काफ़ी टाइम से कोरोना के चलते भी ज़्यादा you know uplift नहीं मिला है। श्रीलंका है, नेपाल है, depletion of foreign exchange reserves भी वहाँ पे देखने को मिल रहा है। जो ट्रेड डेफिसिट है, ट्रेड डेफिसिट भी बढ़ रहा है, it's reaching 18 billion dollars. BOP deficit, balance of payment deficit और एक spiralling debt liability. Now this is a very big problem for Nepal. और अगर नेपाल की इन्फ्लेशन की बात करें, अगेन इतना ग्रेव सिचुएशन नहीं है जितनी श्रीलंका की है, बट नेपाल कंसिडरेबली जो प्रॉब्लम आ रही है वो उसके लिए काफ़ी बड़ी है। अगर इन्फ्लेशन की बात करें, that has average around seven point fourteen, seven point one four percent. This is the highest shall we say in the last more than five years for Nepal. अब रीसेंट पास्ट की अगर हम बात करें तो चलो हमने थोड़ा इंट्रोडक्शन में पहले बता दिया नेपाल में इकोनॉमिक जो क्राइसिस की जो प्रॉब्लम है वो क्या है क्या नहीं। यहाँ पे एक लाइन थोड़ा आप और भी ऐड कर सकते हैं, not as grave as Sri Lanka, ठीक है। शुरू में जो मैंने कहानी आपको बताई थी वो बेसिक आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए, उस कहानी को यहाँ पे लिखना जरूरी भी नहीं है, वो बेसिक एक कंटेक्स्ट था, थोड़ा एक बैकग्राउंड था। अच्छा, उसके बाद अगर हम बात करें तो रीसेंट पास्ट इंडिया और नेपाल के रिलेशन सफर क्यों हुए हैं, तो क्यों डिटेरियोरेट हुए हैं, उसके रिगार्डिंग हम तीन चार बातें यहाँ पे कर लेते हैं। देखिए 2015 में क्या हुआ था, छः तो 2015 में अप्रैल में तो नेपाल में बहुत बड़ा एक बहुत भयंकर भूचाल भी आया था, तो इंडिया ने सहायता करी, इंडिया ने मदद करी। हमेशा जब भी नेपाल ने कठिनाइयां देखी हैं तो इंडिया ने, भारत ने हमेशा ही मदद करी है नेपाल की, अनकंडीशनल मदद करी है। Because देखिए हमारा, अच्छा एक और बात, जब इंडिया नेपाल के रिश्तों की बात होती तो आपने एक टर्म जरूर यहाँ पे मेंशन करना है, Roti Beti Ka Rishta, है ना। Roti Beti Ka Rishta यानी कि जो बात थोड़ा एम्फेसाइज करता है हमारे जो, जो एथनिक रिलेशंस हैं, अगर हम अपने पीपल टू पीपल रिलेशंस की बात करें, कल्चरल रिलेशंस की बात करें, सिविलाइजेशन लिंक्स की बात करें, तो इंडिया नेपाल के रिश्ते को Roti Beti Ka Rishta कहा जाता है। ये आपने लाइन जरूर मेंशन करनी है यदि आपको क्वेश्चन पूछा जाता है ओरिएंटेड टू दिस थीम। अब थोड़े मुद्दों की बात करें, थोड़े डिस्प्यूट्स की बात करें, तो पहला तो देखिए 2015 में चलो अर्थक्वेक आया, हमने मदद करी, सहायता करी। फिर क्या हुआ, अब नेपाल में कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स चल रहे थे। अब नेपाल ने ये कहा कि भी नेपाल एक लैंडलॉक कंट्री है, ठीक है। अब उस वक्त क्या हुआ, मधेसी ब्लॉकेड हुआ। मधेसीज, ठीक है, जो तराई रीजन में रहते हैं, आमतौर पे जो मधेसीज हैं इनकी जो एथनिसिटी की बात करें, is the very much the same of the people living across the Indo Gangetic basin. अगर हम यूपी बिहार की बात करें तो अब मधेसीज, उनकी जो भाषा है, ठीक है, वो भी अब देखिए ऐसी मैथिली भाषा बोलते हैं, ठीक है, उनका जो कल्चर है वो भी बहुत सेम है अगर हम बात करें people living in the belt of UP Bihar. अब ऐसा माना गया कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स नेपाल में चल रहे थे तो मधेसी ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन चाहते थे। मधेसी मधेसीज को यह था कि जो पहाड़ी है, ठीक है, पहाड़ियों को ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन नेपाल की असेंबली में मिल रहा है, मधेसीज को कम रिप्रेजेंटेशन मिल रहा है। अब ये ब्लॉकेड हुआ। अब नेपाल में बहुत छः महीनों के लिए कितनी समस्या रही, फ्यूल नहीं आ सका, ठीक है, सब्जियां नहीं आ पाई, फ्रूट्स नहीं आ पाए, मेडिसिन की सप्लाई नहीं आ सकी। अब नेपाल ने तब ये कहा कि जो ब्लॉकेड हुआ है, जो जो चीज़ें एसेंशियल आइटम्स हम इंपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं, इसमें भारत सरकार का भी हाथ है कि ये Indian government backed Madhesis blockade है। तो चलो ये 2015 की बात है। फिर जून तेरह 2020 को क्या होता है, नेपाल के पार्लियामेंट ने अमेंड करा अपना constitution to redraw the new country's new political map. अब उसमें काला पानी, लिम्पियाधुरा, लिपुलेख, ये जो टेरिटरीज हैं जो कि उत्तराखंड का हिस्सा है, उत्तराखंड के पिथौरागढ़ का पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट का हिस्सा है, लेकिन नेपाल ने ये जो टेरिटरीज है अपने नक्शे में शो करा, अपने मैप में शो करा, ठीक है। अब यहीं पे जनरल नरवाने ने ये कहा कि नेपाल जो ये बातें कर रहा है किसी और देश के इशारे पे कर रहा है, चाइना के इशारे पे कर रहा है, किसी बड़ी ताकत के इशारे पे कर रहा है, ठीक है। और नेपाल के होम मिनिस्टर ने तब यह भी अनाउंस करा कि सौ से ज्यादा जो बॉर्डर पोस्ट है they will be built along the new line, ठीक है। अब तो there was a very anti India mood in Nepal, shall we say from the last couple of years. Nepal का यह भी कहना होता है कि भाई India as a big brother bully करता है हमको, है ना, जबकि देखिए हमारे सिविलाइजेशन लिंक्स हैं नेपाल के साथ, और नेपाल पिछले दो तीन सालों में ज़्यादा क्लोज किसके हो रहा था, चाइना के ज़्यादा क्लोज हो रहा था। तो देखिए चाइना से तो दोस्ती, चाहे अफ्रीकन नेशंस हो चाहे साउथ एशियन नेशंस हो, चाइना के साथ दोस्ती बहुत ही भारी पड़ती है। देखिए श्रीलंका का हाल क्या है, मालदीव्स को देखिए, म्यांमार को देखिए, पाकिस्तान को देखिए। पाकिस्तान लेकिन इस बात को स्वीकार नहीं करेगा। तो चाइना की तो आदत है डेट ट्रैप डिप्लोमेसी के चलते कि आओ मेरे पास आओ, मुझसे दोस्ती करो, मुझसे याराना मुझसे याराना करो, मैं आपको बहुत पैसे दूंगा, आपके यहाँ पे बहुत इंफ्रास्ट्रक्चर बनाऊंगा, है ना। चाइना के पास डेफिनेटली बहुत पैसे हैं, डीप पॉकेट्स हैं। अब रिसेंटली 2022 में क्या है, हमने इंप्रूव्ड रिलेशंस देखे हैं इंडिया नेपाल के बीच में। देखिए अप्रैल 2022 में जो कि न्यूली इलेक्टेड जो प्राइम मिनिस्टर है नेपाल के, शेर बहादुर द्यूबा, नाउ ही अब वो आए इंडिया आए, now he agreed to resolve जो भी कंटेंशियस बाउंड्री इश्यूज इंडिया और नेपाल के बीच में जो चल रहे हैं, ठीक है, कि कैसे हम क्लोज और फ्रेंडली रिलेशंस को प्रमोट कर सकते हैं। तो वो जो लिपुलेख और लिम्पियाधुरा वाली बात है वो आपको इस आंसर के एंड में थोड़ा सा ब्रीफली बताऊंगा कि वो मुद्दा क्या है, है ना। आ, उसके बाद बात करें पावर ट्रेड की। Now as I discuss कि साउथ एशियन रीजन में देखिए एनर्जी डेफिसिट है, पोटेंशियल बहुत है। देखिए नेपाल में हाइड्रो पावर पोटेंशियल बहुत है, है ना। अभी रिसेंटली रिसेंटली भी न्यूज़ में भी था वेस्ट सेती हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के बारे, है ना। अब पावर ट्रेड की बात करें तो चाहे भूटान है चाहे नेपाल है, ठीक है, अगर हम श्रीलंका की बात करें तो there is a lot of potential for cross border energy trade, specially with countries like Nepal, Bhutan and Bangladesh, ठीक है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंटली दोनों देशों ने अभी जब अप्रैल में शेर बहादुर देउबा आए थे, उन्होंने एक विजन स्टेटमेंट इशू करा कि कैसे कोऑपरेशन को स्ट्रेंथन किया जा सकता है as far as the joint development of the power generation projects in Nepal is concern. तो चाहे वो वेस्ट सेती प्रोजेक्ट है, चाहे वो अरुण श्री प्रोजेक्ट है, तो इसको लेके काफ़ी बातचीत करी गई है कि कैसे cross border development of infrastructure जो है उसको फैसिलिटेट किया जा सकता है। उसके बाद फाइनेंशियल कनेक्टिविटी की बात करें तो दोनों देशों ने लॉन्च करा RuPay payment card system Nepal में।
नाउ ये क्या करेगा, this will add a new chapter to financial connectivity between India and Nepal और बायलेटरल जो टूरिस्ट फ्लोज है उसको और ज्यादा बढ़ावा देगा। डेफिनेटली अब देखिए टूरिज्म अब पिकअप करना शुरू करेगा नेपाल में, श्रीलंका में, बाकी देशों में, बिकॉज अब पैंडेमिक जैसे वीन डाउन कर रहा है। अब इसके चलते चलो फाइनेंशियल कनेक्टिविटी बढ़ेगी, लेकिन साथ के साथ जो पीपल टू पीपल कनेक्टिविटी है वो भी ज्यादा बढ़ेगी। अब मई 2022 में क्या हुआ था, हमारे प्रधानमंत्री जी नेपाल गए थे, बुद्ध पूर्णिमा के मौके पे गए थे, ठीक है। वहां पे बहुत सारी बातें करेगी, वहां पे प्राइमरीली ये भी बात करेगी थी, देखिए नेपाल लुम्बिनी गार्डन्स बुद्धा जी का जन्म स्थान है, है ना। अब देखिए, अब अगर हम दुनिया भर की बात करें तो considerable number of Buddhist population है across the world, half a billion जो है माना जाता है कि बुद्धिस्ट पॉपुलेशन है अक्रॉस द वर्ल्ड। और बुद्धा जी के जीवन से जुड़ी आठ ऐसी जगहें हैं जो कि इंडिया में है, है ना। तो तीर्थ यात्रियों को कैसे हम अट्रैक्ट कर सकते हैं, बुद्धिस्ट पिलग्रिमेज को हम कैसे यहाँ पे इंडिया में अट्रैक्ट कर सकते हैं और कैसे नेपाल के साथ एक स्ट्रॉन्ग एफिशिएंट बुद्धिस्ट सर्किट को डेवलप कर सकते हैं। इवन अगर हम बात करें रामायण सर्किट को, तो रामायण सर्किट को डेवलप करने की भी बात इस मीटिंग में करी गई थी जब प्रधानमंत्री मोदी जी नेपाल मई में गए थे। उसके अलावा यहाँ पे बात करी गई थी कि कैसे जो बहुत पुराना जो stalled West Seti hydro power project है, now this was once taken up by Australia, लेकिन अबैंडन कर दिया, लेकिन उसके बाद ऑस्ट्रेलिया ने ये अबैंडन कर दिया प्रोजेक्ट, ठीक है। West Seti hydro power project की अगर हम बात करें तो यानी कि ये जो प्रोजेक्ट है the confluence of Seti river and Karnali river, तो उसके 63 किलोमीटर अपस्ट्रीम पे far western region of Nepal पे ये जो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है ये बनाया जा रहा है, ठीक है। चलिए ना उसके अलावा उसके अलावा यहाँ पे there was a joint India Nepal plan, जिससे आपको मैंने बुद्धिस्ट सर्किट की अभी बात करी, जो इंपॉर्टेंट जो बुद्धिस्ट साइट्स हैं बुद्धा जी के जीवन से जो भी ऐसी इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं इंडिया में, नेपाल में, कैसे बुद्धिस्ट सर्किट बनाया जा सकता है, टूरिज्म को बढ़ावा मिल सकता है। ओआरएफ की थिंक, जो ओआरएफ थिंक टैंक है, according to the ORF Observer Research Foundation think tank, ये जो रिप्रोच है नेपाल का towards India and away from China is because of the domestic economic crisis which Nepal is facing. ठीक है जी, तो ये बात भी हम कोट कर सकते हैं यदि हमको इस थीम से ओरिएंटेड क्वेश्चन पूछा गया है, तो अगर इस बातों को, अगर इस तरह की बातों को according to ORF research tank अगर कोट करेंगे, हमने अपने आंसर में डिफरेंस लेके आना है। एवरेज चार पांच बातें तो हर कोई करेगा, हमने अपने आंसर में थोड़ा एक डिफरेंस लेके आना है, क्वालिटी लेके आना है, ठीक है। अब देखिए नेचुरल कनेक्टिविटी है दोनों देशों के बीच में, सिविलाइजेशन लिंक्स हैं, कल्चरल लिंक्स हैं, Roti Beti Ka Rishta है। तो यहाँ पे अब लग रहा है शेर बहादुर देउबा के चलते कि इंडिया नेपाल के बीच में और ज्यादा नजदीकियां देखने को मिलेंगी, ठीक है। अब दोस्तों अगर हम बात करें कंक्लूजन की, देखिए दोस्तों हमने भी, अगर आपको याद होगा 1991 में लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन शुरू करने से पहले क्यों हमने शुरू किया था, बिकॉज हमने भी एक बहुत ग्रेव इकोनॉमिक क्राइसिस फेस करा था, बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस हमने भी देखा है। तो हम अपने एक्सपीरियंस से भी अगर हम बात करें, अपने एक्सपीरियंस से काफ़ी ज़्यादा हम जो नो हाउ है, है ना, वो काफ़ी नेपाल के साथ शेयर कर सकते हैं, ठीक है। हमारे जो लेसन्स थे of the balance of payment crisis 1991, that can be very beneficial for Nepal कि कैसे वो अपनी इकोनॉमिक एडवर्सिटी को ओवरकम कर सकता है, ठीक है। और जो हमारी नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है, है ना, नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के चलते हम श्रीलंका को भी बहुत मदद कर रहे हैं।
नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी यानी कि मोदी जी ने टर्म दिया था 2014 में, है ना, तो नेबरहुड फर्स्ट है, एक्ट ईस्ट है, मोदी जी ने टर्म्स दिए थे पॉलिसीज के। तो अब नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के चलते हम बहुत ज़्यादा विलिंग हैं नेपाल को सपोर्ट करने के लिए, और जो भी ऐसे देखिए मुद्दे हैं, जो भी ऐसे मतभेद हैं नेपाल के साथ, हम अग्री कर रहे हैं कि हम बैठ के रिजॉल्व करना चाहते हैं, चाहे जो भी टेरिटोरियल डिस्प्यूट्स भी क्यों ना हो, ठीक है। और उसके अलावा हमने because of the global economic crisis है, पोस्ट पैंडेमिक रिकवरी हो, रशिया यूक्रेन वॉर हो, सप्लाई साइड शॉर्टेजेस चल रहे हैं, तो हमने जो लाइन ऑफ क्रेडिट्स हैं टू नेपाल वो भी हमने बढ़ाने की बात करी है, ठीक है। अब काला पानी डिस्प्यूट की बात करें दोस्तों, तो काला पानी जो है ये कहां पे है? Kala Pani is the region located in the eastern most corner of Uttarakhand Pithoragarh district, ठीक है जी। ये जो रीजन है ये बॉर्डर शेयर करता है on the north with Tibet, ठीक है जी, and Nepal in the east and the south. अब देखिए ये जो एरिया है भारत के कंट्रोल में है, लेकिन नेपाल क्लेम करता है कि जो एरिया है हिस्टोरिकल और कार्टोग्राफिक रीजंस के कारण नेपाल के अंदर होना चाहिए। मुद्दा क्या है? मुद्दा ये है, आपको मैप आपको यहाँ पे देख के बता देता हूं। देखिए काला पानी, अब नेपाल क्या कह रहा है? नेपाल कह रहा है कि काला पानी का जो सोर्स है वो लिम्पियाधुरा है, और according to according to the treaty of Sugauli जो कि 1816 में साइन करी गई थी, तो उस ट्रीटी के हिसाब से कि जो रीजन है east of the Kali river वो नेपाल के पास होना चाहिए, ठीक है। लेकिन अब इस बात पे डिस्प्यूट है, ठीक है, जबकि हम क्या कह रहे हैं, हम कह रहे हैं कि काला पानी का जो सोर्स है वो लिम्पियाधुरा में नहीं है, ठीक है, जो जो काली रिवर का, सॉरी, जो काली रिवर का जो सोर्स है वो लिम्पियाधुरा में नहीं है, काला पानी पे है। अब नेपाल कहता है कि उस ट्रीटी के हिसाब से जो ईस्ट ऑफ द रीजन है, है ना, ईस्ट ऑफ द रीजन जहां पे काली रिवर का सोर्स है वो नेपाल के पास लाई करेगा, ठीक है। तो यहां पे थोड़ा पढ़ भी लेते हैं, ठीक है। नेपाल का जो क्लेम है is based on the on the source of the origin of Kali River, ठीक है, as it became the marker of the boundary of the kingdom of Nepal following the Treaty of Sugauli, ठीक है जी। स्ट्रेटेजिकली लिपुलेख पास की बात करें तो ये बहुत इंपॉर्टेंट वांटेज पॉइंट है हमारे लिए। This helps India to keep an eye on China's movement. और 1962 से आईटीबीपी जो है, इंडो टिबेटन बॉर्डर पुलिस जो है, it is keeping a watch on Kala Pani, ठीक है दोस्तों। तो ये इस आंसर में था। तो यहाँ पे ये बात आपको वैसे कंक्लूजन में मेंशन करने की जरूरत नहीं, वैसे थोड़ा वैल्यू एडिशन है काला पानी डिस्प्यूट के बारे, ठीक है। तो जो एंग्लो गुरखा वॉर हुआ था, एंग्लो गुरखा वॉर के बाद 1814 से 1816 के बीच में जो वॉर हुआ था, Anglo Gurkha war, Anglo Nepal war, उसके बाद ये जो है ट्रीटी ऑफ सुगौली साइन करी गई थी। तो ये जस्ट वैल्यू एडिशन इन्फॉर्मेशन आपके लिए, इसमें आंसर में मेंशन करने की जरूरत नहीं है। सो दोस्तों ये रहेगा इसका आंसर। बाकी दोस्तों मिलेंगे बहुत जल्द एक और क्वेश्चन के साथ in the mains a day initiative. आप अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। Thank you so much. जय हिंद।